हाँ जी शुरू करते हैं फिर काल मार्क्स का concept of alienation की alienation में वो चाहते हैं क्या कहना बहुत ही एक simple concept है alienation का जैसे आपको मैंने पहले बताया था कि alienation का मतलब क्या होता है जब आप अपने surrounding से अपने दोस्तों से जब आप relate ना कर पाओ आप थोड़ा estranged feel करो आपको लगे कि य हो गए और राधर उनके जैसे सोच नहीं पा रहे उनके जैसे करने ही बारे तो उसको alienation कहते हैं काल मार्क्स इसको आगे कैसे define करते हैं and काल मार्क्स ने extensively use किया इस particular concept को अपनी theories में जैसे काल मार्क्स कहते हैं कि separation from कि आप जुदा हो गए आप खफा हो गए हो थोड़ा सा अपने आसपास से अपनी सोसाइटी से अपनी सराउंडिंग से दोस्तों से परिवार से किसी से भी हो सकते हो alienate ठीक है बिसमें हमने पहले एक्जाम्पल लेके बताया था जैसे जो generally UPS से जो prepare करते हैं बच्चे वो parties वगारा में जाके इतना relate नहीं कर पाते and they feel alienated है इसा हम आप ऐसे अपने आपको एक as a stranger behave करते हो in a situation आपको लगते है कि आप जानते ही नहीं situation में आप आये कैसे ठीक है और यहाँ पर आप क्या कर रहे हो ठीक है dis enchantment बहुत अच्छा word है यहाँ पर डाल सकते हो ठीक है और उसके बाद यह काल माक्स की जो theory है हमारी class struggle की उसमें वो काल माक्स की theory काफी complete नज़र आती है कि यह दो चीज़े ही है यह particularly जो drive कर रही है कि capitalism के खिलाफ जो एक लड़ाई लड़ी जाएगी तो वो लड़ाई में यह दो चीज़ें काफी important होने वाली है ठीक है and it is a situation of powerlessness, isolation, meaninglessness कि आपको लग रहा है कि particularly यह ऐसी situation में आप कुछ less feel कर रहे है और काल माक्स क्या कह रहे है कि workplace पर जो alienation है वो बहुत important एक तरह की alienation है और उसी alienation से समाज बदनने का सारा मसाला पैदा होगा और उसी alienation के चलते ही जो इनसान होगा वो try करेगा कि सब कुछ मैं जो अपनी surrounding को बदलूँ क्योंकि वो जो alienation जो workplace है workplace super structure को जरम दे रही है कि किस तरह की super structure है जैसे workplace के चलते ही तो हो रहे है कि classes बनी हुई है दो तरह की haves and have nots तो उन super structure को बदलने का कहां से सब कुछ यह जो आपको आगर बोलूँ जो बारूद या असला आ रहा है कहां से आ रहा है workplace से तो workplace source है alienation का आगे causes में बताता है काल माक्स कि क् एक तो maddening work कि बिल्कुल पागलों जैसे काम करते हैं लोग 14-16 गंटे जिस 1850 में जब वो माक्स लिख रहे है उसके आसपास की एरा में उसके कारण एक तो alienation बहुत ज़़ा हो रही है और एक बहुत important चीज़ क्या है दो चीज़ी है बताएंगे कि एक तो creativity कहीं इंसान दि साब से ठीक है यह याद रखना दोनों बात है आगे एलिशन के बार में आकर और देखें काल माक्स तो बहुत एक अच्छा एक कोट है यह किताब है इनकी वही economics and political manuscripts याद हुज़े तो अच्छी बात है तो वहाँ पे काल माक्स क्या बोलता है इन बुर्जवा society बुर्जव individuality नहीं है बहुत ही जबर्दस कोट है दुबारा पढ़ो बहुत मसाएगा आपको ठीक है पॉस करके है पढ़ ले ना capital is independent and has individuality while living person is dependent and has no individuality और वो कहरे इतना alienating situation है कि इनसान की कोई कदर नहीं है सब को सरफ capital या पैसा ही हो गया है ठीक है अब यहाँ पर काल माक्स के concept है being versus social being समझने के try करना मैं आगे मैं समझा होंगा उसमें लिख के भी पहले एक बार इसको समझ लो क्या कह रहे है being बोल रहे है कि इनसान का कोई inner self पी होता है जो बहुत ही creative self है इनसान उसमें बहुत ही creative होके काम करता है जो social being होता है यह करता है यह क्या है यह सामाजिक being है यह किस तरह की society चल रही है उसके हिसाब से बदलता रहता है and capitalism में क्या हुआ है social being जो है वो काफी क्या है selfish nature का है वो जो capitalism में जो हम किस तरह से समाज में behave करते हैं वो हम क्या है बहुत selfishly behave करते हैं सब कुछ अपने लिए इकठा करना चाहते हैं हमारे लिए समाज के लिए या फ जिस तरह का mode of production चल रहा होगा उसी के हिसाब से बदलता रहेगा जिसको social being बोलेंगे and Marx कहरे है कि social being या social consciousness भी बोल सकते है उसको आप जो define करते है कि किस तरह की society चल रही है किस तरह का mode of production चल रहा है उसके हिसाब से इंसान की nature बदलते रहती है and second दूसरा वाला जो है that is your being यह fixed aspect है क्योंकि काल मार्क्स का conception है human being की वो काफी अच्छी है काल मार्क्स की अंदर से तो इंसान बहुती awesome चीज है तो बस उसको सामाज ने या जिस तरह का mode of production चल रहा है उसके चलते वो बुरा हो जाता है तो वो कहरें इसलिए यह जो एक fixed चीज है इसको being कहते है and और व social being हावी हो जाता है capitalism में and social being हमारा capitalism में कैसा है selfish यह काल मार्क्स लिखते भी है अब यह बहुत ही जबरतस quote है यह please इसको try करना हमने test में भी पूछा है इसको explain करने के try भी करोगे अब it is not the consciousness of men that determines their existence वो गहरें कि जिस तरह इंसान सोच रहा है consciousness है जो उसकी अंदर से जो सोच क्या बहुत है उसका उल्टा हो रहा है contrary क्या है it is their social existence that determines their consciousness वो कैरें समाज में जिस तरहां से वो placed है जो mode of production में जिस तरहां से चल रहा है उसके हिसाब से ही उनकी consciousness decide हो रही है समझे बात ही बहुत ही बड़ी ही मज़दार बात रखते है मैं जो खुद सोच कर देखो करें ज चलते है आपको वो क्यालमाक्स को चाहते है कहना कि capitalism को चलते है आपको वो selfish बिनाने के try कर रहा है ठीक है ओके आगे देखते हैं वो कह रहा है कि communism में इसलिए there will be no social being communism में सिरफ और सिरफ being होगा इंसान अजाद होगा creative होगा उसको जो करना है वो करेगा ठीक है और बहुत अब alienation को अपनी historical materialism में वो कैसे देखते हैं कैसे जोडने की try करते है historical materialism में वो कहरे है कि अगर मैं इंसान की history का अगर मैं एक देखूं इंसान की history में जांकर देखूं तो मुझे दो चीज़े नजर आती है double aspect पहला तो क्या बोलते हैं कि पहला aspect क्या है कि history of control of man over nature हमने प अगर इंसान control बनाता रहता है economic superstructure आता रहता है economic superstructure के ऊपर आपकी बन जाता है जो social superstructure बन जाता है ठीक है ये बात कीती हो कहते है कि इंसान जो nature पे control बढ़ाता जा रहा है पहला aspect तो ये at the same time वो कहते है इतिहास में अगर जांके देखो history of increasing alienation of man कहते है अगर इतिहास आग वो बोलते है कि इसलिए capitalism में तो peak पर आजाएगा alienation उसके बाद ही revolution आएगा हम communism लेकर आएंगे पहले socialism फिर communism ठीक है ओके तो इसलिए बोलते है कि increasing alienation within specific mode of production पहला तो ये दूसरा between different modes of production मैं आपको अगरमेटिकली बिलाने के try करता हूँ यहाँ पर इसको रप करतेंगे बा इसमें आपके master slave चल रहे थे दिन आता आपका feudalism दिन आता आपका capitalism दिन आता आपका socialism दिन आएगा आपका communism यह कालमाक्स ऐसे कह रहे हैं और मानलो अगर इस वाले हम axis पे alienation का डाल दें कि alienation कितनी ओरी इंसान की तो वो कह रहे हैं कि पहले ऐसा हुआ कि शुरुआत में त तो एक बार तो बढ़ी फिर एक बार revolution आएगा master slave वाला एक बार dip हो जाएगी एक बार dip हो जाएगी लेकिन फिर बढ़ेगी हाना फिर revolution आएगा फिर dip हो जाएगी लेकिन फिर बढ़ेगी ऐसे कहते और नहीं कहते capitalism तो peak पर आजागी capitalism में तो यह peak पर आजाएगी उसके बा of production, जब ये चल रहा था हमारा ancient M.O.P. तो बढ़ती गई हाना, लेट से अगर आप capitalism देखो, ये वाला जब चल रहा था तो एक बार थोड़े dip मारती है, फिर बढ़ जाती है हाना, एक तो एक तो within the specific M.O.P. बढ़ती गई, and कैसा अगर मैं different M.O.P. को भी compare करो उनमें बढ़ती गई, पहले level ये आया था, फिर level ये आगया, फिर level ये आगया, ये within and between different दोनों में ही alienation बढ़ती जा रही है, कालमाक्स ऐसा समझते हैं, अगर आप ये diagram बना दोगे तब भी बहुत ही अच्छी बात है, ये किसी बुक में ने गिवन, हमने खुद सही एक interpretative हमने भी बना दिया, ठीक है, आप ये पूरा लिखते हैं, यहाँ पे ancient mode of production है, feudalism, capitalism, socialism, communism, ठीक है, communism में it will start touching zero, कि alienate नहीं होगा, इंसान कालमाक्स समझते हैं, आगे, अब किताब हैं इनकी जो सबसे बैसे famous work है, जो das capital, जो the capital बनता है, इंग्लिश में, जर्मन में लिखे, in the chapter of fetishism of commodities, ये एक chapter है, उसमें fetishism of commodities, ये explain करते हैं कि alienation हो जाएगी, industrial society में बहुत जादा, बहुत important point है, यहाँ पही याद रखना है, अपने paper में लिखे भी आना है, वो कहरे हैं, उसमें चार टाइपस of alienation है, हमारी capitalist society में, चार दराखी alienation है, बहुत ही easy to remember है, मैं बहुत हो कौनसी कौनसी, पहला, पहला बोलते हैं process से, आप alienate हो जाओगे process से, कैसे कहते हैं, machines, inanimate source का मतलब होता है, कि बिजली से काम हो रहा है, generally, कोई किसी की जान नहीं लग रही, बिजली काम मशीने चला रही है, animate source of energy, machines, ये सभी कुछ काम कर रहे हैं, जो production पुरी pre-designed है, worker का कोई control नहीं है, machine हो बगारा पर, तो कोई उसको creativity फील नहीं होती, कोई ownership फील नहीं होती, तो इसलिए process के कारण भी वो क्या होता है, alienate हो जाता है, worker आपका, दूसरा, alienation product से भी हो जाती है, क्योंकि कहते हैं, हमने जो कितनी quantity बनानी है, कितनी quality का बनाना है, हम तो decide कर रहीं रहें, ये सारा तो capitalist decide कर रहा है, और उसके बाद कहते, सबसे बड़ी बात तो क्या है, product बन गया, market में जाके वो उसको, worker को product purchase भी करना पड़ता है, ऐसा नहीं है, जैसे अगर आप मारूती में job करते हो, ऐसा नहीं है, आपको मारूती free मिल रही है सारी, जितनी मारूती खरीदने खरीद लो, आपको थोड़ा discount मिल लाएगा, 10%, 5%, लेकिन आपको ultimately purchase हो करनी पड़ेगी, same चीज जो आपने बनाई थी अपने हाथों से, तो बोल रहे हैं कि आपको feeling ही नहीं आती, कि आपकी ownership ही नहीं है, आपने कुछ किया ही नहीं, आपका product ही नहीं है, तो पहले चीज तो होगी हमारी process से, दूसरी होगी हमारी product से, and then alienation हो जाती है, जो fellow workers, fellow workers से हो रहाएगी, क्योंकि किसी से interact करने का वक्त नहीं है हमारे पास, तो fellow workers से हमारी alienation हो जाएगी, and चौती है, alienation किस से खुद से, यह है सबसे ही dangerous level, खुद से alienation कैसे हो गई, कि उसको किते हैं, इंसान को, worker को, अपनी ही existence पर doubt होना शुरू हो गया, कि मैं कर के आ रहा हूँ जिंदगी में, बहुत सारे बच्चों को भी जिंदगी में शुरू हो जब वो, जब वो UPSC की त्यारी करना शुरू करते हैं, तो वो कर के आ रहे हैं, लेकिन अंत बहुत अच्छा है UPSC का, अगर आप अफसर बनोगे, तो you will realize कि अब बहुत ही आपके पास scope है अच्छा करने का, चलो वो आपके साते हैं, काल मार्स पर, वो कहने हैं, worker doubt करना चुरू करता है कि वो अपनी existence पर, कहते हैं अपने लिए कोई time नहीं है, उसके पास family से interact करने का कोई वक्त नहीं है, salary बहुत low है, और कहने को तो he is free to sell his labor, लेकिन वो कहने हैं, ये freedom भी है, ये धोका है, it is deceptive, क्योंकि इतनी ही minimum सी salary है, कि बस survival होता है, सिर्फ गुजारा होता है, कुछ बचता नहीं है, ऐसा नहीं है कि मैं चुट्टी लेके कुछ काम कर लू, no, कहते हैं इसलिए खुद से भी वो maddening work के चलते, self से भी हो रहाएगा, alienate, जो चार कौन से होए, he loses a sense of control over his own will, कि खुद पे ही कुछ अपनी मर्जी पे काबू नहीं रहा, जो चाह रहा है system करवाना वो करता जा रहा है, system ने इतना उसको बजबूर कर दिया है, गुजारे ही नहीं होते, तो जो system करवा रहा है, 18 गंते काम, 16 गंते काम, उसको करना पड़ रहा है, क्यूंकि कोई और option ही नहीं है, इसलिए कहते हैं कि alienation peak पे पहुंचेगी, इसमें and true revolution, इसलिए capitalism ही आएगा, और यहां बहुत ही एक और जबरतस quote है, देखो काल मार्क्स quote से भरा हुआ है, काल मार्क्स में हजारों quote से, मैं तो सिर्फ कुछ ही ले गया हूँ आपके लिए, तो जैसे क्या लिखते हैं कि subject-object relationships get inverted, कि subject-object relationship get inverted, objects become subject masters, थोड़ा ठीक कर लें इसको, subject-objects become subject masters, कितनी important, कितनी सही line है, जैसे आपने अपने life में feel करकर देखो, आप यह mobile phone पर, कि mobile phone ideally तो, आप उसको control करते होने चाहिए, लेकिन हो क्या रहा है, आज की एरा में mobile phone आपको control कर रहा है, subject-object relationship, बिल्कुल ही inverted हैं, बिल्कुल घूम गए, mobile आपका होना चाहिए था, अगर मैं बोलूँ slave, आप थे mobile के, you were mobile master, लेकिन उल्टा हो गया, mobile master बन गया, आप उसके slave हो, तो, इसलिए, काल मार्क्स भई, ये 1850 में ऐसा बाते लग गए, कि किस तरह से capitalism के चलते हैं, ये relationship invert होने ही होने हैं, objects ही आप पे rule करेंगे, आपको नया-नया, लेट से ही समान चाहिए होगा, और आप हमेशा ही, उनके गुलाम मन के घुमते रहोगे, अपने बारे में कभी सोचोगे ही नहीं, ओके, चलो, इसलिए, मुझे बहुत बार रखता है, कि काल मार्क्स उस जमाने के, कोई संत, महात्मा, बाबाजी रहे होंगे, जिनकी बातों को रिकॉर्ड कर दिया गया, लिख दिया गया, अकैडमिक लैंग्विज में, तो आप उनको जब और रिटेक में पढ़ते हो, तो यू रिलाइज दिस, अब काल मार्क्स का जो सोल परपस है, यह कैपिटलिजम को या वगारा कोई क्रिडिसाइज करना नहीं है, अलियनेशन बता दिया, उनका एक और जो स्ट्रॉंग परपस क्या है, वो है अजाद करवाना, वो है एमांसिपेशन ऑफ यूमन बींग्स, तो इसलिए वो कॉंसेप्ट भी देखे जाएंगे, एक और डी एलियनेशन का, कि किस तरह से हम एलियनेशन से छुटकारा भी पा सकते हैं, डी एलियनेशन, इसलिए बोना है कि प्राइवेट प्रॉपर्टी खतम कर देंगे, इसलिए बोना है कि प्राइवेट प्रॉपर्टी खतम करो, सोशलिजम उसी के बाद ही आ सकता है, इसलिए बोना है कि प्राइवेट प्रॉपर्टी खतम कर देने से हमारा चुटकारा नहीं होगा, पूरा प्रॉपर्टक्शन का प्रॉपर्सेस को बदलना पड़ेगा, और वो कहने हैं कि इसलिए सोशलिजम जो होगा, वो एक बस ट्रांजिशन फेज होगा, और इसलिए बोलते हैं, जब कम्यूनिजम आएगा, तो टोटल मैन भी आएगा, इंसान सच में अपनी कम्पलीशन पे निकलेगा, अपनी टोटल कपासिटी पे काम करेगा, टोटल कपासिटी पर वो arrive, अब यहाँ पर इसलिए काल माक्स का बहुत एक जबर्दस कोट अगेन, वो क्या लिखते हैं, वो काल माक्स कह रहे हैं कि जब कम्यूनिजम के बारे में कह रहे हैं, कि कम्यूनिजम में क्यों होगा, अभी आप ऐसा नहीं कर सकते, आज की एरा में इमाजिन करो, अगर आज आप डॉक्टर हो, तो कल भी आप डॉक्टर हो, कल आप कुछ और नहीं हो, कल इंजेनियर नहीं बन जाओगे न, लेकिन जब कम्यूनिजम आएगा, आपके पर बहुत अजादी होगी, आपको ऐसा कुछ बंदेश नहीं होगी, आपका जो मन करेगा आप वो कर सकते हो सच में, आपको सर्वाइवल की भी टेंशन नहीं होगी, कि ऐसा मेरे गुजारा कैसे होगा, तो क्योंकि सभी लोग ग्रीड से ड्रिवन नहीं होगे, आप सब की मदद करोगे, कि डिनर के बाद मैं फिलोसफी जाड़ूँगा, फिलोसफर बन जाओंगा, क्रिटिसाइज करूँगा, तो इतना सब कुछ करूँगा, I have a mind, but without becoming a hunter, fisherman, herdsman and a critic, कि बिना ये सब कुछ बने भी मैं सब कुछ बन सकता हूँ, कब अगर मैं communism में जब मैं पहुंच जाओंगा, और communism में total man arrive होगा, जो सब कुछ कर सकता होगा, सब कुछ उसके करने की, क्योंकि creative है human being, अंदर से उसकी जो being creative है, वो कुछ भी कर सकता हो, ठीक काल माक्स इसलिए बहुत ही एक utopian thinker है, utopia imagine करने के try करते हैं, कि जब ऐसा हो रहाएगा, कि human being सच में ही इतना awesome होगा, सब कुछ कर सकता होगा, तो अभी आज की एरा में हम इतने हमारी आखों पर capitalism का हम पर अगर कहीं run कड़ा हुआ है, हम सच में देखनी पाते हमारी जो glasses हैं, हम सच में यह वाली चीज़े imagine नहीं कर पाते हैं आज के एरा में, तो काल माक्स का जब आप जतना जानों के इतना पढ़ते होगे, आपको किताबों में तो at least, theoretically तो काल माक्स best thing कर नजर आएगा, theory में, ठीक है, लिकिन practice जब करने के बात करिए, एक practice में बहुत ही मुश्किल रहा है, रशिया वगारा में चाइन में इमाजन किया गया, लिकिन जो काल माक्स ने कहा था वैसा कुछ नहीं किया गया, वहाँ पे जो माक्सियन थे जितने भी, जिसे बाद में लैनिन और स्टैलिन हुए, और उसके जहां पे चाइन में माओ वगारा हुए, तो इन्होंने जो माक्स ने बताया था, वो तो as such directly नहीं किया, तो लेकिन हाँ उसको mold कर दिया, काफी जाथ अपने हिसाब से, तो वो इसलिए जब वो कहते हैं कि रशिया fail हो गया, तो वो कहते हैं कि Karl Marx fail हो गया, नहीं Karl Marx fail नहीं हुआ, कौन fail हुए, Marxist fail हुए, Marx को समझने वाले fail हुए, Marx fail नहीं हुआ, Marx ultra utopian है, सब का भला चाहता है वो Karl Marx, और Karl Marx इसलिए बहुत ही misunderstood है, Karl Marx बहुत revolutionary है, for the longest time आपको पता है कि, अगर आपके पास, दुनिया में, US वगारा में, UK में अगर आपके पास Karl Marx से जुड़ी होई कोई भी किताब होती थी, आपको जेल हो जाती है क्योंकि Karl Marx रेवलूशनरी है और इंडिया में आपने सुना होगा कभी कानपूर, कॉंस्पिरेसी वगारा तो वो सबी क्या था, कि वो Karl Marx की बड़ी बातें, डिसकस करते हैं लोग तो इसलिए उनको जेल में डाल दिया गया था तो यह particular है, यह चलो आगे बढ़ते हैं अब इसलिए de-alienation के process क्या है re-integration of oneself with oneself ठीक है, यह बहुत ही जवर्दस लाइन है, वैसे काफी देखो, poetic सी लाइन है कि खुद को खुद से मिला दिया ठीक है, oneself with oneself Karl Marx पड़ो को तो काया Karl Marx poet भी लगता है आपको सच में लगता है, Karl Marx total man थो था कि जो मन कर रहा है, वो कर रहा है economics लिख भी सब कुछ लिख दिया जो political science के बारे में इतना कुछ लिख दिया, ओके, चलो अब यहाँ पर dialectical materialism की बात समझते है वो कहरें, dialectics क्या होते है दो तरह से dialectics आप imagine कर सकते हो dialectics पहला तो होता है कि as a matter of discussion की सवाल जवाब मैं कुछ बोल रहा हूँ, आप उसको जवाब दे रहे हो मैं उससे कुछ extra सवाल बोच रहा हूँ, तो dialectics ऐसे, वो कहते है क्योंकि जब सवाल जवाब आप करके आगे बढ़ते हो एक कोई question, एक कोई उसका answer तो आप काफी progress करते हो, नई चीज़े discover होती है, और नई meanings निकलते है, तो उससे society progress भी करती है, अगर जिसको, let's say, बोलो thesis, उसके counter में, let's say, किसी ने idea दे दिया जिसको कहा सकते हैं, antithesis हाना, आपने कोई idea दिया, कोई theory दी, उसके, उसके किसी ने बिल्कुल ulty theory दे दी, antithesis, दोनों में फिर आपने कुछ अच्छा दी, hello hello दोस्ती, दोस्ती कराई, कुछ नया निकल कर आएगा, तो उसको कहेंगे हम synthesis जो दोनों में, दोनों के features लेकर आगे चलता होगा, काल max वगारा, सभी, जो heagle वगारा सभी, ऐसे ही मानते थे, अगर आप खोड़ा सा, Ridser पढ़ओगे, Ridser में, you will realize Ridser में कोछ चाप्टर है, शुरू में आप इसको ढूंडो, चाप्टर वन के आसपास जहां पर काल max की बात की गई है, तो वहाँ thesis, antithesis and synthesis की बात दिखेगी आपको, तो इस तरह से कहते, society progress करते गई है, नईने ideas inculcate होते जाएंगे, तो माक्स ने, इसलिए hegelian, जो dialectical idealism था, उसको थोड़ा सा change करके materialism पर डाल दिया again मैं आपको एक बात चातों समझाना basic से, idealism और materialism हमने पहले भी बात की थी मैं quickly revise करा रहा हूँ आपको idealism और materialism में पहले materialism अगर देख लो, materialism क्यों आता है material surrounding जो आपके आसपास जो चीज़ें आपको surround करती है, चाहे वो physical हो, जिसनको आप छूसकते हो हाना, चाहे वो physical हो या फिर idea, या फिर non-physical non-physical हो हाना, non-physical तो वो कहरें कि जो आपके आसपास की चीज़ें हैं, वो आपको बदलती है, कि आपका जो material surrounding है, physical, non-physical ये इनसान को human को बदल देता है ठीक है, this is the idea of materialism, ठीक है जबकि idealism क्या कहता है, नहीं, humans के पास idea है, human meaning देगा material को, कि इस material को कैसे use करना है, या कैसे shape देनी है, इसको discard करना है, इसको evolve करना है, human कर रहा है, तो ये किसका basic सी understanding है idealists की, materialist and idealist में समझ गया, material humans को बदल रहा है, ये materialist समझते है and humans के ideas are giving shape to material ये idealist समझते है, ठीक है ये एक basic सी understanding आप दिमाग में हमेशा रखना, idealist and materialist ठीक है, वो वाला materialist में समझना की जब बोलते हैं, आप किसी को बोलते हैं, बड़ा materialist आदमी है, वो वाला materialist की होता है जिसको धन दौलत चाहिए होता है वो वाला materialist अलग होता है ये वाला थोड़ा थोड़ा different meaning है materialism का ठीक है, ओके अब यहाँ पर काल माक्स के बहुत अच्छे दोस्ते, UK में जो Frederick Engles, Engles बोलते हैं Frederick Engles, तो Engles ने तीन law दिये, dialectic materialism के थोड़े complex हैं, लेकिन मेरे हिसाब से अगर थोड़ा उनको इत्मनान से समझो तो बहुत अराम से समझा जा जाते हैं क्योंकि ऐसे social में तो generally कुछ ऐसा है नि जो complex है, तो तीन laws क्या है, dialectical materialism के पहला वो कहते हैं, पहला है law of unity and conflict of opposites इसका मतलब क्या हुआ, वो कहते हैं जो opposites हैं, opposites वो कहते हैं कि आपस में लग रहा है कि उनका conflict है, लेकिन conflict नहीं है, वो united भी है कैसे? वो कहते हैं, एक चीज exist करती है, इसी के कारण दूसरे exist करती है, for example अगर हर वक्त ही, दिन, रात, उभा शाम, अगर, लेट से, सूरा चमाकता रहता है, अगर हर वक्त ही सूरा चमाक रहा है, कभी भी सूरा ढलता नहीं, ऐसा मालनों को system होता तो हम सिर्फ day बोलते हैं या थो हम उसका कुछ नाम ही न रखते day, अगर हम बोलते हैं, इसका मीनिंग पता क्यों है, क्योंकि night exist करती है अगर रात आती है, तब ही हमें पता है कि day आ गया, otherwise लेट से चली जा रहे है, कोई चीज एक चलती रहती हमें पता नहीं होता कि सूरा चुपता है, अभी सूरा चुपता है जब night आती है, तो हमें day की feeling आती है similarly, किसी के पास जब extra पैसे होते हैं, तो उसको आप बोलते हो rich, किसी के पास पैसे जब काम होते हैं, उसको आप बोलते है poor अगर सब के पास same पैसे होते हैं, को rich poor के नाम की कुछ चीज ही नहीं होती, हणा तो इसी रहे बोलते हैं कि दुनिया में opposites अगर exist करते हैं तो there is a reason, क्योंकि हाँ देखने में लगता है वो conflict है उनमें आपस में, लेकिन उनमें unity भी है, वो दे, इसको ऐसे कालमाक्स ऐसे अपने word में बोलें तो, क्या बोलते हैं, they presuppose each other, presuppose, एक के कारण ही दूसरे की existence है, otherwise तो हम उनको पहचानी ना पाते हैं, देखी ना पाते हैं, कि ऐसे कोई चीज भी है, दूसरा, दूसरा बोलते हैं, law of negation of negation, वो कहरें कि dialectical materialism है थोड़ा सा कहते हैं, जब इतिहास में अगर हमें जहांके देखा, आप कालमाक्स की बात ही करें, तो कहरें पहले था आपके इसको हटाया, दूसरी बिमारी मिल गई, इससे आपने चुटकारा डालने के लिए कुछ इलाज किया, तीसरी मिल गई, तो कि तो negation of negation नहीं होती जा रही है, कि एक चीज को negate करने के लिए आप effort लगाते हैं, दूसरी चीज आ जाती है, उसको negate करना पड़ते हैं, तो इ लास्ट है, आस्पेक्ट, इस दो जनरली बिच्चों को समझ नहीं हाता, बहुत ही simple है, वो बोलते हैं, वो बोलते हैं, transition of quantity, quantity into quality, quantity into quality का मतलब बहुत simple मतलब है, कि जैसे आपको मैं example से समझाते हैं, जो कालमाक्स में लिखते हैं, वो लिखते हैं, जो workers हैं, workers को पता है कि उ उनकी salaries काफी low हैं, हाना, और उनको पता है कि उनकी जो working conditions हैं, working conditions, they are not that good, कि let's say साफ सफाई नहीं हैं, और light अच्छी नहीं हैं, और कुछ खाने का समान भी अच्छा नहीं मिलता, जो भी है, हाना, wages भी कम हैं, conditions भी अच्छी नहीं हैं, और working hours जाता हैं, जो भी, हाना, तो क हैं, कि you are only demanding quantity, कि एक दिन जब alienation इतनी बढ़ता हैगी, alienation इतनी बढ़ता हैगी, तो you will not demand change in quantity, कि आप क्या गर होगी, you will demand change in quality, आप बोलोगी, यह system ही नहीं चाहिए मुझे, कि मैं worker, आप owner, मुझे यह system ही नहीं चाहिए, I want to let go of the system itself, then you will stop fighting for wages, working conditions, then you will start fighting for what, then you will start fighting for system, change of system, तो इसको बोलता है कि transition हो जाता है, gradually पहले तो आप quantitatively लड़ रहे होता हो, बर लेकिन एक दिन आप then you realize, जिसको कालमाक्स क्या बोलता है, true consciousness, then you realize कि quantity बदने से कुछ नहीं होने वाला, quality ही बदननी पड़ेगी, हमें qualitative changes ही लाने पड़ेंगे, तो यह तीन जो angles के laws हैं, यह ब और एक दायलोग, और extract किया हो, बाकि ऐसा कुछ नहीं है कि कुछ हमने miss कर दिया, तो यह चीज़े हैं, लेकिन again, I repeat, reserve में हमारे पास कालमाक्स chapter, शुरू के chapters में given है, वो reserve पढ़ना शुरू करो, and कुछ specific questions हैं, जो मैं अपनी, जो test में, जो हमारे testory चल रही है, उस specific में पसर question होता है हमारे पास, अब तो आना बंद हो गया है, पहले आता है, कि is failure of USSR, does failure of USSR depict failure of Marx, आप उसमें कुछ बात करते हो, ऐसे चोड़ चीज़े होती हैं, और बाकि Marx का क्या point of view रहा है, कि relationship कैसे हमारे invert हो रहे हैं, etc, चोड़ चीज़े हैं, हम यह test series में discuss करते चलेंगे, और वहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा और इसकतारे में बता दूँगा, बाकि आप अगर Ritzer पढ़ रहे हो, और आप Igno पढ़ रहे हो, तो there is absolutely nothing that you are missing out on, सब कुछ हम cover कर पा रहे हैं उसे, तो यह Karl Marx हमने यहाँ पे cover किया, बाकि क्योंकि मैं एक बार चाहता हूँ, quickly remind करवान हमने stratification जब पढ़ा था, तो वहाँ पर भी Karl Marx के बारे में बात की थी, Karl Marx ने हमें theory दी थी, stratification की, वहाँ पे हमने बात की थी, Darren Doff के हमने point पढ़े थे, वहाँ पे हमने Weber भी compare किया था, कि Weber की definition class के क्या होती है, Marx के क्या होती है, हमने यह जो thinker जितने हम पढ़ते जा रहे है अभी तक हम भी पहले इतनी जगा पढ़ चुके हैं, हमने power and politics वाले chapter में भी Karl Marx का जिकर पढ़ा था, तो ऐसा नहीं है कि बिल्कुल isolation में हमने Karl Marx पढ़ना चुरू किया है, उन वाले notes में से भी आप कुछ-कुछ समान बोरो करोगे, पेपर की according क्यों कि पेपर में जब सवा लग रहें, लेकिन स्टिल पेपर जब बनाते हैं, वो सेट करते हैं, तो कहीं न कहीं intermingling करते हैं वो questions की, तो इतना लेकिन नहीं होता, आपको काफी clear cut पता होगा, notes भी हमाने काफी हमारे streamline दी चल रहे हैं, तो बस ठीक है, तो अगना next chapter शुरू करेंगे, हम Emile Durkheim, अपना कल हमारा Durkheim का lecture आजागा, number one, Durkheim is a very huge long thinker, मेरे हिसाब से सबसे लंबा thinker जो cover करने भी Durkheim होता है, तो मैं try करूँगा बहुती rapidly cover करने के Durkheim को, तो बस आसा चलने के try करना, पढ़ते रहो, अब शुरू हो गया, काफी process तेज, ठीक है दोस्तों, मिलेंगे, जल्दी ही, thank you आजट तो